Well, good afternoon ladies and gentlemen, thank you for joining us here at the BW Wellbeing World Spirituality Conflict 2023. बहुत अच्छा लग रहा है आप सब को यहाँ देखके कि आज हम सब एकत्रित हुए हैं एक ऐसे concept के बारे में बात करने के लिए जो हम सब मनही में follow तो करते हैं और सोचते हैं हम हर रोज अपनी जिन्दगी में उसे apply कर रहे हैं तो शायद कहीं न कहीं कमी रह जाती है। सवामी जी अगर मैं आप से पूछ हूँ कि इतनी भागती दौडती जिन्दगी है हम सब की इसके बीच में जैसे आपने बोला हम body के लिए बहुत कुछ करते हैं बट अपने spiritual अपने soul अपने mental balance के लिए बहुत कम कर पाते हैं तो ऐसी कुछ तीन चार spiritual learnings संशिप में अगर spirituality practice करने के लिए दबाव महसूस हो रहा है कभी कभी होता है जैसे जिम नहीं गए तो लगता है अरे जिम नहीं गए कल दुबारा से जाना पड़ेगा extra hours देने पड़ेंगे और calories burn करने पड़ेगी तो एक दबाव होता है बट spirituality में वो चीज नहीं है तो ऐसे कुछ छोटे छ प्राक्टिस अगर हम आप हमें बता पाएं देखिए सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा meditation का एक प्रकार है deep breathing और deep breathing को मैं अनेक बार कहता हूँ 100 रोगों की एक दवा जैसे मैंने अभी चर्चा की जिनको गुश्चा अधिक आता हो उसके नियंतरन के लिए deep breathing का प्रियोग कलर meditation के साथ हम करवाते हैं रामबान ओस्ती है जिनकी यह शिकायत हो कि मन अधिक बढ़कता ही बढ़कता रहता एक जगे केंद्रित नहीं हो कता है और आप और हम सभी जानते हैं कि इकागरता सफलता की कुंजी है और तीसरी अगर मैं बात को हूँ तो सारीरी की स्वास्ति के लिए जब हम छोटा स्वास लेते हैं चोटा छोड़ते हैं तो ऐसे के अंदर जहरी ले तत्व जमा होते जाते हैं और कालांतर में बिमारी की रूप में प्रकट होते हैं दी प्रिदिंग का और कोई लंबा समय नहीं अधिक मैं नहीं कोँगा हमारे यहां तो प्रार्म में ही का गया एक गड़ी आदी गड़ी राधी मैं पुनार तुलसी संगत साथ्यू की कठे कोट ही अप्रा चोईश गंटे का समय हैं हम सब के पास अगर आप केवल चोईश अर्टालिस मिनिट का एक ऐसा समय अपनी बैटरी को चार्ज करने का आज कल किसी के घर भी जाए नहीं तो सबसे पहले कहते हैं अरे या चार्जर है क्या मेरे मोबाइल चार्जर पर लगा मोबाइल के चार्ज का पूरा ज्यान है बैटरी बैक अप साथ लिए गुमते हैं लेकिन इसकी बैटरी के चार्ज के लिए मैं कोँगा डीब ब्रिदिंग का एक छोटा सा प्रियोग अगर आप करना चाहें तो एक-एक मिन्ट के दो प्रियोग है एक मिन्ट पहले तो आप ये नापिये वर्तमान में क्या इस्तिती है और वो मैं इसलिए कह रहा हूँ मेडिकल साइंस के अनुसार एक स्वस्त वेक्ति एक मिन्ट में 16-17 स्वांस लेता है और जब हम आवेश और आवेग की स्तिती में होते हैं तो जितना उसका टेंपरेचर अधिक होगा किसी भी प वाइकल है वो जब भी आपके बीतर प्रवेश करेगा वो छोटे स्वांस की सवारी करके आता है अगर आपने डीप रिदिंग को साध लिया डर्वाजे तक आयोए गुस्ये को वापस लोटना पड़ेगा ये दर्वाजा बंद है बीतर कोई आ नहीं सकता उसी तरह से अग आपका स्वांस छोटा हो जाए तो डीप रिदिंग के प्रियोग को मेडिटेशन से आप सुभारम कीजिए और मैं ये दावे से कहता हूँ केवल तीन महीं ने डस बीश मिन्ट के लिए इस प्रियोग को आप कर लें आपके जीवन में नई क्रांती घटित हो सकता दूसरा प्रियोग में कहना चाहूँगा सद साहित्या आज कल ये अब कम हो वे आए ये जब से ये वाटसप कार आया है ना मामला अब तो मेट्रो में क्या सड़क पार करते वक्त भी जो है आदमी लगा हुआ हो जो क्योंकि जीवन में पॉजिटिव थिंकिंग सकारात्मक सोच वि आसर एक करीका बताया मैंने मेडीटेसन का दूसरा है सकारात्मक फॉजिटिव थिंकिंग के लिए और फॉजिटिव थिंकिंग क्यों जरूर ये पत्दी पत्नी में जगरा हो गया पतनी ने का कि तुम तो जानवर हो एक दम पती मुस्कराने लगा पतनी को फिर गुसा और अधिक आया बोले पता भी है मैंने क्या का है जानवर हो जानवर पती फिर मुस्कराता है पतनी ने जला के पूछा पता है किसको कहते है जानवर उसने का अपनी साधी को पत्चीस साल हो गए पिछले साल हमने सिदलर जुबिली भी बना ली यूवर्ड कन्वेंशन सेंटर में पर पहली वार जिस सब्द के लिए मैं तरस रहा था तुम मेरी जानहर में तेरा वार हू यह कब संबव है जब पॉजिटिव एप्रोच हो वरना कोई किसी को जानवर करें कह दे थोपड़ा चेंज करके कॉंग्रेस बार्डी के चुनाव जिनी उगेर दे तो मेडिटेशन स्ट्वाध्या है अगर इन दो आयामों को आप जीवन में जोडते हैं इस संतुलन को पै Thank you, thank you. वो दो टिप्स हम लोग कोशिश करेंगे अपनी जिन्दगी में रोजाना अप्लाई करने की. बहुत सरलता से समझाई है स्वामी जी ने. I think हम सबको इसे अग्री करना भी पड़ेगा कि डीप फीटिंग और पॉजिटिव थिंकिंग. I will come to a question. Sir, एक चीज़ और पूछूगी आपसे. चोटा सवाल एक और. जिन्दगी में बहुत बारी ऐसा होता है कि हमें बहुत tough decisions लेने पड़ते हैं. situations ऐसे होते हैं जहांपे morality काम नहीं आपाती है. काफी time होता है. ऐसे situation में फसके हैं जहांपे आपके moral values, moral ethics, आपके question हो जाते हैं उन पे. उस वक्त हमको as a human, जब इतनी disturbance माइन में चल रही होती है. कौनसी ऐसी चीज़ों को दिमाग में रखना चाहिए, ध्यान में रखना उस situation का decision लेने के लिए कि क्या सही है और क्या हमें करना चाहिए. बहुत ही अच्छा प्रस्ण किया है समझा जीने मैं कहना चाहूंगा की shock mind ये जितने भी तरीके हैं ना, meditation के, पाध्याय के, ये अलग-अलग प्रकार जो है, मू लेते हैं हम अच्छा decision भी कब ले पाते हैं हमारा मन सांत होता है, एक businessman भी good decision कब ले पाएगा जब अगर उसका मन केंदरित है, शांत है, peaceful है, तो इसलिए ये जो प्रकार है, जितनी भी साधना का कह दो आप, ये अच्छल में तो way of life है, जीवन जीने की कला है, सुस्तम है, सुखी और अननवे जीवन के मूल मंत्र है, इसको दर्म से अध्यात्म से आप जोड़िये मत जोड़िये, लेकिन अच्छा जीवन जीने के लिए, मानता हूँ मैं कि जीवन में अनेक उतार चड़ावाते हैं, और ऐसे समय में व्यक्ति गाड़ी लेके जा रहा था, ट्रॉफिक पुलिस वाले ने देखा, संद्या का स चाहूंगा कि वो आदमी कितना खतरनाख होगा, जिसके अपने इमोशन्स पे कंट्रोल नहीं है, जिसके अपने पेशन्स पे कंट्रोल नहीं है, तो अप एक सा इस बात की है कि अपने इमोशन्स और पेशन्स पे कंट्रोल के लिए, और अपने इंटुशन पावर, जिसका जागरित नहीं है तो इंटुशन पावर को जागरित करने के लिए इमोशन्स और पेशन्स पर नियंतरन के लिए फिर से दोराओंगा अब अलग अलग प्रकार है जैसे संब्रती स्वास प्रेक्षा अनुलोम विलोम जिसको बोलते है रेलेक्सेशन का प्रियोग है जो कि तन मिले एहमदावाज में मैंने उनसे कहा कि आप नॉन वाइलेंस पीश पर कॉंफरेंस करते हो मेरे हिंदुस्तान में तो एक एक सन्यासी लाखों के वीड़ जुटाता है पर आदमी केवल उपदेश से नहीं बदलता है बदलाव जो आता है वो प्रियोग से आता है मील का प इमान किसी का अदास नहीं है जीवन के अर सांस को साड़ तकर डालो तुम सांसों में पल भर का विश्वास नहीं है तो आईए बंदुओं उन प्रियोगों को जीवन में अप्लाई कीजिए तो निश्चित उसे बदला Thank you, thank you स्वामी जी तो चार चीज़े जो हमने आज इस कॉन्विजेशन में तो सीखी Intuitional power, centralized thinking, positive thinking and deep breathing ये चार चीज़े अगर हम अपने अंदर अपने अंदर अनुभव कर सकते हैं और रोज के practice में ला सकते हैं तो शायद जिंदगी थोड़ी और आसान हो जाए एक सवाल लेंगे हांजी तो को मेरे साथ आना है तब तो और बड़ा दो थोड़ी और गरवालों को रखना है तो कुछ अपने मन की करो कुछ उनके मन की करो पर हां मैं यह वश्य को हूँगा ये तो एक विनोत की बात हुई मेडिटेशन के लिए अब ये हर व्यक्ति का इसमें अलग अलग एक नियम नहीं हो सकता कुछ व्यक्ति सादक ऐसे होते हैं कि थोड़ी देर में गेराई में उतर जाते हैं कई ऐसे सादक भी मैंने देखे हैं कि गेराई में ऐसे उतर जाते हैं कि उनको वापस लोटके आना जो है वो बहुत उसके लिए प्रयाश करना पर लेकिन ये अवश्य कहूंगा कि कैसे आपने का वो रक्ष की तरह हो गया है अच्छल में जब हम सही विदा से करते हैं और बीतर से जब आनन्द आने लगता है तो वो अपने आप उसी तरह हो जाता है जैसे अभी संजना जी न जब तक हम विदी से नहीं करते हैं जैसे मैं जैन परंपरा से को मैंजिस परंपरा साई हो हमारे यह एक अनुस्ठान होता है जैन की तरह ही शामाईक का अधिकान से लोग है वो अड़तालिस मिंट का काल खंड होता है वो आसन बीचा के बेढ़ते हैं और उसके बाद ज्या से कहता हूं कि इसको जीवनत बनाई यह सावाई को आप मान लीजिए परना मिंट मेडिटेशन कर रहे हैं परना मिंट वजन का संगान कर रहे हैं परना मिंट साहित्य पड़ रहे हैं कुछ सताहित पड़ रहे हैं किस तरह अगर करेंगे तो वो 80. Mont कब गुजरेंगे पता नहीं लगेगा उसमें भीतन में रस आएगा फिर आप एक दिन छोड़ भी नहीं पाओगे तो यह तो माशे बहुत अच्छी आदत है कि उसको आप उस तरह कर रहे हैं मुझे लगता है कहीं कहीं प्यान सदा है और अंदर से आनन्द है अब जहां तक बात परिवार की है तो स संतुलन जरूरी है सारी चर्चा ही संतुलन पर हुए है तो स्वामी जी अनेक अनेक धन्यवाद आपको आज हमारे यहां पे आने के लिए और spirituality conclave का पार्ट होने के लिए तैंक यू सो मुच लेइस और जेंटलमें वन बिग राण अप्लॉस पर स्वामी जी